नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सबका shiv sir pcs class पे। जैसा कि आप सबको मालूम है कि हमारे इस चैनल के माध्यम से विभिन्न परीक्षाओं की तैयारी करवाई जाती है, उसी क्रम में आपका lockdown programme के तहत जीएस का रिवीजन क्लास चल रहा है। तो चलिए हम देखते हैं कि आज का हमारा क्या है रिवीजन में। तो आज आपको सामान्य विज्ञान में कवक के बारे में अध्ययन करवाया जाएगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ने से पहले जो मेरे चैनल पर नए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हो वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन उनको मिलता रहे, ठीक है। चलिए आइए हम देखते हैं कवकों के बारे में, ठीक। पहला पॉइंट देखिए कवक का, माइकोलॉजी में कवकों का अध्ययन किया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि कवकों के अध्ययन को क्या कहा जाता है, माइकोलॉजी, ठीक। कवकों में जनन प्रायः बीजाणुओं द्वारा होता है, ठीक। सभी कवक पर्णहरित विहीन होते हैं, यानी कवकों में पर्णहरित नहीं पाया जाता है, ठीक है। कवक परपोषी होते हैं, ठीक। इनमें संचित भोजन ग्लाइकोजन तथा तेल या वसा के रूप में संचित होता है, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। लाइकेन सहजीवी के रूप में पाए जाते हैं, इसमें कवक शैवाल के साथ रहता है, ठीक। कवक भित्ति काइटिन की बनी होती है, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका। कवक भित्ति किस चीज़ की बनी होती है, काइटिन की, ठीक। आइए आगे बढ़ते हैं। पाक्सीमिया आक्टिलागो परजीवी कवक के रूप में पाए जाते हैं। कौन कौन सा? पाक्सीमिया और आक्टिलागो परजीवी एक कवक के रूप में पाए जाते हैं दोनों। आगे आइए, राइजोपस, पेनिसिलियम आदि मृतोपजीवी के रूप में पाया जाता है, ठीक। आइए आगे बढ़ते हैं। कवक का उपयोग एंटीबायोटिक्स बनाने में होता है, जैसे कि पेनिसिलिन का कैसे बनाया जाता है सब कवक के उपयोग से। उदाहरण के तौर पे क्या है देखिए, पेनिसिलियम नोटेटम एक कवक है, इसी से क्या बनाया जाता है, पेनिसिलिन, ठीक। आइए, मशरूम का उपयोग भोजन के रूप में करते हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन आता है। मशरूम एक प्रकार का क्या है, कवक। म्यूकर, राइजोपस व एस्पर्जिलस नाइजर को काला फफूंद कहते हैं। नीले तथा हरे फफूंद में पेनिसिलियम होता है, ठीक। न्यूरोस्पोरा को लाल या गुलाबी फफूंद कहते हैं। तो यहाँ से भी आपका क्वेश्चन आता है, लाल या गुलाबी फफूंद क्या होता है, किसको कहते हैं, न्यूरोस्पोरा। कवकों के विज्ञान का जनक कौन था, पी एंटोनियो निचेली थे, ठीक। भारत में कवक विज्ञान एवं पादप रोग विज्ञान का जनक कौन थे, ईजी बटलर थे। मशरूम में लगभग इक्यावन से तिरपन प्रतिशत प्रोटीन पाया जाता है, ठीक है। आइए आगे चलते हैं हम।
अलेक्जेंडर फ्लेमिंग को पेनिसिलिन की खोज के लिए 1945 में नोबेल मिला। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, यहाँ से सीधे सीधे क्वेश्चन आपका बनता है कि पेनिसिलिन की खोज किसने किया था? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। आइए आगे बढ़ते हैं। जाइमेज एंजाइम ईस्ट से प्राप्त होता है, ठीक, और ईस्ट में विटामिन बी पाया जाता है, ठीक। चलिए, रोटी पर काला फफूंद राइजोपस कवक होता है। देखिए रोटी जब एक दिन या दो दिन रख दीजिए आप तो उस पर जो काला काला पड़ जाता है वो कौन सा कवक होता है? राइजोपस कवक, ठीक। पालीपोरस इमारती लकड़ियों को नष्ट कर देता है, तो इमारती लकड़ी लकड़ियों को कौन नष्ट करता है? पालीपोरस। सिट्रिक अम्ल सिट्रोमाइटिस फेफिरियोज कवक से प्राप्त होता है। एस्पर्जिलस फ्लोवर प्रायः संग्रहित बीजी, मूंगफली, डबल रोटी व डेयरी उत्पादों पर उगता है। एस्पर्जिलस फ्लेवस में एफ्टाटॉक्सिन नामक जहरीला पदार्थ निकलता है और यह यकृत कैंसर उत्पन्न करता है, ठीक है। तो इसको आप एक एक पॉइंट देख लीजिए, इसका पीडीएफ निकाल लीजिए हमारे Telegram channel Shiv sir PCS class से और इसको पढ़ लीजिए। सभी पॉइंट इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपसे सीधे सीधे। एफ्टाटॉक्सिन में एक कैरियोनेज प्रायः प्राकृतिक कैंसरजनक पदार्थ होता है, ठीक। तो इसमें एफ्टाटॉक्सिन में एक पदार्थ होता है जो क्या होता है? कैंसरजनक होता है, ठीक। उसको क्या कहते हैं हम? कैरियोनेजन। कवक में प्लास्टिड कोशिकांग नहीं पाया जाता है। लाइकेन वायु प्रदूषण के अच्छे सूचक होते हैं। लाइकेन उष्णकटिबंधीय वनों में बहुत अधिक मात्रा में पाए जाते हैं, ठीक। सिट्रेरिया आइसलैंडिया को स्टोन मशरूम कहते हैं, ये खाने के काम आते हैं, ठीक। क्लैडोनिया लाइकेंस से बुखार के लिए दवा प्राप्त की जाती है। तो चलिए यहाँ तक हम लोगों ने कवकों के बारे में पढ़ा। अब आगे हम जो पढ़ेंगे वो है आपका ब्रायोफाइटा के बारे में, ठीक। तो चलिए ब्रायोफाइटा के बारे में पढ़ते हैं। पादप जगत का उभयचर संज्ञा ब्रायोफाइटा को दिया जाता है, ठीक। तो पादप जगत में जो उभयचर होते हैं उनको क्या कहा जाता है? ब्रायोफाइटा। ब्रायोफाइटा में वास्तविक जड़ों के स्थान पे मूलाभास पाए जाते हैं, ठीक। चलिए, सबसे बड़ा ब्रायोफाइटा का पौधा कौन सा है? डासोनिया। यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे कि सबसे बड़ा ब्रायोफाइटा पौधा आप कहेंगे डासोनिया। ब्रायोफाइटा को वनस्पति जगत का एम्फीबिया कहते हैं। तो जैसे वनस्पति जगत में एम्फीबिया होता है वैसे ही पादप में क्या होता है? ब्रायोफाइटा। भारतीय ब्रायोफाइटा के पिता कौन है? प्रोफेसर एस आर कश्यप भारतीय ब्रायोफाइटा के पिता हैं। ब्रायोफाइटा को तीन भागों में बांटा गया है, किसमें किसमें? वर्ग हिपेटिसी, वर्ग मसाई और वर्ग एंथोसिरोटी, ठीक। वर्ग मसाई, वर्ग हिपैटिसी, वर्ग एंथोसिरोटी। ब्रायोफाइटा स्थलीय होता है, लेकिन निषेचन के लिए जल की आवश्यकता होती है इसमें, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। मांस एक ब्रायोफाइटा है, इसका उपयोग एंटीसेप्टिक में होता है। स्फैग, स्फैगनम का प्रयोग ईंधन के रूप में होता है। आगे क्या है आपका? ब्रायोफाइटा मृदा अपरदन को रोकने में सहायक है, ठीक। स्फैगम की कुछ जातियां पैकिंग पदार्थ के रूप में प्रयोग में आती हैं, ठीक। सबसे छोटा ब्रायोफाइटा कौन सा है? जोप्सिस है, ठीक। और आपका ब्रायोफाइटा में जाइलम और फ्लोएम का अभाव होता है। तो क्वेश्चन यहाँ से भी पूछा जाता है कि जाइलम और फ्लोएम का अभाव किसमें होता है? ब्रायोफाइटा में, ठीक। अब क्या है आपके सामने? ट्रैकियोफाइटा। ट्रैकियोफाइटा में मुख्यतः तीन भाग होते हैं। देखिए आपका क्या लिखा है, टेरिडोफाइटा, ठीक, जिम्नोस्पर्म और अंतिम क्या है, एंजियोस्पर्म, ठीक। तो चलिए आप पहला पढ़िए टेरिडोफाइटा के बारे में। ये पुष्पहीन या अपुष्पोभिद होते हैं, ठीक। इनमें संवहन ऊतक क्लोरोफिल होते हैं, ठीक। तो टेरिडोफाइटा में आपका क्लोरोफिल होता है। ये प्रायः शाकीय होते हैं, ठीक, हर्बेसियस। मार्सिलिया साल्विमिया एजोला को जलीय फर्न कहते हैं। लाइकोपोडियम के बीजाणु से दवा बनाते हैं। एक्विसेटम को हार्स ट्रेल कहा जाता है, इससे सोना निकाला जाता है, ठीक। सिलेजिनेला का उपयोग मेज को सजाने में किया जाता है।